नमस्कार सुस्रियकाल और अदाब मैं हूँ आपकी दोस्त अवनी शर्मा और आप देख रहे हैं आपका फेवरिट शो कैंपिस कॉलिंग दोस्तों हर बार के तरह इस बार भी हम आपके लिए लेकर आए हैं कुछ भैतरीन कॉलेजिस और स्कूल्स जो आपके करियर को असान बनाने में करेंगे आपकी मदद आईए देखते हैं उनकी एक जलक इसी कड़ी में हम बात करेंगे हिमाचल के खुबसूरत डिस्ट्रेक्ट यानी शिमला की जो क्रीन ओफ हिल्स के नाम से पूरे हिमाचल में मशूर तो है ही और साथ ही में एजुकेशन की फील्ड में भी इसका कोई जवाब नहीं है जी हाँ यही वज़े है कि शिमला का ये कॉलेज आज हमारे शो का हिस्सा है शिमला हिमाचल का वो डिस्ट्रिक्ट जो क्वीन ओफ हिल्स स्टेशन के नाम से जाना जाता है जो किसी खूबसूरत जगह से तो क्या? किसी जन्नत से भी कम नहीं है शिमला वो जगह है जिसने अपनी खूबसूरती को अपने सौंदरे को आज भी कायम रखा है जिसके चलते ऐसी खूबसूरती शिमला के अलावा कहीं और देखने को मिल ही नहीं सकती शिमला ना सिर्फ अपने तरह तरह के टैंपल्स, पैलेसिस के लिए फेमस है बलकि ये कॉलेजिस और रिसर्च इंस्टिउशन के लिए भी उच्चिस तर पर जाना जाता है आईए डालते हैं एक नजर एपी जी शिमला यूनिवर्सिटी की ओर और जानते हैं कि ये यूनिवर्सिटी कहां से एप्रूव्ट है हिमाचल प्रदेश के शिमला डिस्ट्रिक्ट में बसा एपी जी अलग प्रकाश गोयल शिमला यूनिवर्सिटी की स्थापना साल दो हजार बारहा में की गई थी ये कैंपस यूजी सी से अप्रूव्ट होने के साथ साथ हिमाचल प्रदेश गर्न्मेंट प्राइवेट एजुकेशनल इंस्ट्रिकूशन्स रेगुलेटरी कमिशिन के अंडर इस्टाबिश्ट है एपीजी यूनिवर्सिटी में न सिर्फ भारत से बलकी विदेशों से भी स्टूडेंट्स एड्मिशन लेने आते हैं इस साल यहां भारत के 18 राज्यों से और 16 विदेशी देशों के स्टूडेंट्स एड्मिशन ले चुकी हैं यहां कैंपस के आसपास की चौतर पहरियाली ने हर एक स्टूडेंट का मन मोह लिया है और ऐसा हो भी क्यों ना यह कैंपस बना ही ऐसी जगह पर है आती है अलाग पर्कास गोल्ड शिम्ला शिए वस्तबले से ठिपमेर 2020 कि यहां ने हैं and we are going to celebrate the first convocation on 5th September this year. That means we'll be completing two years this year and our first batch of MBA comprising of more than 40 students will pass out who have got 100% placement. A.P.T. Shimlai University has 18 years of birth and 16 countries have been taken to the A.P.T. Shimlai University. This is a great milestone for us because it's been a third year for our A.P.T. Shimlai University and works for us. This is a great milestone for us. The B.T.M.T.M.T.M.T.M.T.M.S. This was the B.T.M.T.M.T.M.T.M.T.M.S. It was a great milestone for us in our school. Let's know about some of these courses and faculty and faculty we have. अगर वो यहां आए तो अपने साथ ज्ञान लेकर ही जाए मैनेजमेंट डिप्लोमा के ये सभी सेक्टर्स आज खूब तेजी से डिवेलप हो रही हैं और जब एपीजी यूनिवर्स्टीज की फैकल्टीज के बारे में कुछ कहा जाए तो वो भी कम है जी हां यहां की फैकल्टीज स्टूडेंट्स को फुल सपोर्ट करती हैं और उन्हें सब्जेक्ट से हट कर एक्स्ट्र नॉलेज भी देती हैं साथ ही स्टूडेंट्स को उनके भविश्य के लिए प्रेपैर भी करती हैं जिससे स्टूडेंट्स आसानी से अपना भविश्य बना सकते हैं तो यह कहना गलत नहीं होगा कि एक काम्याब स्टूडेंट के पीछे एक अच्छी फैकल्टी का हाथ होता है स्टूडेंट अपर्ट वमेंग्यम्ट्स आहिए हैं अपरत मैंचमेंट और धर हभनेंगेंट्ट्ट्स आथ हैं स्टूडेंग मैंगड़ेंगरी फैसिजन दिस नाइजम अपर्ट रहेंगेंगेंग्ड़ेंग और केफिटिर्या इंपरस्टिछ बहुत इच्छे हैं और यहां पर में बहुत तरी स्वालर्शिक्ट प्रोग्राम्स हैं पेल्टी मैनेजमेंट बहुत अच्छा है और टीचर्स बहुत थारा सपोर्टिव हैं हम लोग को जैसे की बदलब हेल्फ करते हार एक चीज में दोस्तो जब इतना कुछ जान ही लिया है इस कॉलेज के बारे में तो क्यों ना इंफ्रास्ट्रक्चर और फेसिलीटीज के बारे में भी एक नजर डाल ली जाए शिमला के हरे भरे और उचे उचे पहाणों के बीच एपीजी उनिवसिटी तो मानो देखने लायक है बिल्डिंगी इतनी शांदार है तो वंदर के इंफ्रास्ट्रक्चर का तो कहना ही क्या एपीजी कैंपस हाई टेक्नॉलिजी से भरपूर है जब एपीजी के इंफ्रास्ट्रक्चर में कोई कमी नहीं है तो फिर फेसिलीटीज में कमी कैसे हो सकती है कोई घर हो या फिर कॉलिज उसे बहतर बनाती हैं फैसिलिटीज और ऐसी ही कहीं फैसिलिटीज प्रोवाइट कराता है ये कैंपस जैसे स्टूडेंट्स के लिए स्पेशिस क्लास्रूम्स मॉडर्न केंटीन मुजिक रूम लाइबरी कम्प्यूटर लाब विद वाइफाई मेकानिकल लाब इस्पेंसरी कैमिकल लाब फैशन दिसाइनिंग दिपार्टमेंट ट्रांस्पोर्ट फैसिलिटी और होस्टिल फैसिलिटी इतना ही नहीं ये रैगिंग फ्री कैंपस भी है ये एक इंटर्नेशन दिपार्टमेंट की लोगों से इंटर्क्राइब को मिलता है यह की फैकल्टी बहुत जादा कोपरेटिव है कभी भी जाओन के पास तो कोपरेट करते हैं लाइबरेडी हैं काफी कुछ प्रवाइद हैं याँ उयुपी सुले यह पर प्लेशमेंट की लिए भी हमे काफी अचि प्रॉमसी सीचह है यहाली इस स्कोर इस रोग़ सुस्य जपराज्य काफी Tiny University को लिया है चै celui यह संपटन कोपतीन है भी जह बंड us एक्लिए भी सब्सटैनाँ anything तो दोस्तों हो जाए तयार क्योंकि हम बताने जा रहे हैं आपको यहाँ पर कराई जाने वाली एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज के बारे में भी APG University Students को पढ़ाई के लावा एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज में भी आगे रखती है पिछले साल और्गिनाईस की गई बाक्सिंग चेंपियंशिप में भी APG University के तीन स्टूडेंट्स ने जीत हासल की थी इसी तरह बाक्सिंग के साथ साथ टेबल टेनिस और भी कहीं ऐसी अक्टिविटीज कराई जाती हैं ताकि स्टूडेंट्स को आगे चल कर कहीं सर ना जुकाना पड़े और वो भविश्य में आगे बढ़ने के लिए हमेशा तयार रहें और हर मुश्किल का सामना कर सकें मुश्किल का बाद कि लुक्ट एब अड़ां तरह बाद कर सकें उनी ऐल इंडर्कार्चुलर् charities,व्म बीज उनीओ गजिमन्फिक्टूंछिणी अमसेधा उनीओंकिट मेन थीज़ फर्यूर्टूंटिके सतेट डर्कार्राविस लिएक बेफदेत ईंडर्यू टोर्ल्स त्रभ आरिके सेरेग्ड जfightाव्सिन्टूंशिप्ट, बीज़ वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक आप, ब्रेक के बाद आपको लेच चलेंगे नेक्स सेग्मेंट की ओर कहीं जाएगा नहीं, you just keep on watching TV100 तो झॉक्टि क Mêmeने नहीं जां मत चलेंगे